नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब तो दोस्तों आप लोगों की तैयारी कैसे चल रही है दोस्तों ये वीडियो आप सब के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिक होने वाली है तो आप लोग अच्छा से देखिए वीडियो को लास्तक देखिए क्योंकि आप लोग government job की तयारी करते हैं तो आपको आज बहुत कुछ अच्छी अच्छी बाते बताएंगे और इसमें आज आपको बताएंगे mainly leave के बारे में कि आपको central government के job में कितिनी छुटिया मिलती है तो आप लोग video को अच्छा से देखें लास तक देखें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आप यदी government job की तयारी कर रहे हैं और आप यदी government job में जाना चाहते हैं तो दोस्तों चलिए video को शुरू करते हैं आप लोग यदी मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक तर दीजिएगा है ना आपको GKGS कर इंटरफेर्स का question और exam से सम्मंदित कोई भी यह information हो आपको हमेशा मिलता रहेगा तो दोस्तों चलिए video को शुरू करते हैं और आज जो हम लोग बात करेंगे mainly leave के बारे में हैं कि आपको total कितनी छुट्टी मिलती है तो आईए दोस्तों देखते हैं सबसे पहले तो सबसे पहला जो दोस्तों यह है आपका EL है अर्न लीव है ना इसको कहते हैं अरजीत अवकास कहा जाता है और यह जो हम आज आपको यह बताने वाले हैं यह आपका मेंली है जो नन बेकेशन यह स्टाप होते हैं मतलब जैसे जिनकी बेकेशन नहीं होती है गर्मी छुट्टी ठंडा का छुट्टी है ना यह सब मतलब जैसे की टीचर लोग है ना अब जो KBS, NBS के टीचर या फिर कोई भी अन्य संगठन में टीचर होंगे तो उनके लिए EL मतलब अलग होती है इतना EL उनको नहीं मिलता है ना तो एक दिन इसमेसल लाएंगे जो बेकेशनल एश्टाप होंगे उनके लिए आज जो आपको बता रहे हैं यह All to All के लिए है सिवा जो बेकेशनल एश्टाप होंगे उनके अलावे यह सब के लिए है तो दोस्तों आईए आपको यह बता रहे हैं कि आपको टोटल EL यानि कि अर्न लीप आपको कितना मिलता है तो दोस्तों यह जो है आपको साल में दो बार मिलेगा है ना यह कब कम मिलेगा तो आपको यह पहली जनवरी को यानि कि फर्स्ट जनवरी को आपके एकाउंट में 15 EL जो है क्रेडिट हो जाएगा यानि कि 15 दिन आप चुट्टी ले सकते हैं यह एक तरह से एडवांस में आपको जो है सरकार देती है एडवांस में यह क्रेडिट कर देती है EL का अर्थ होता है अर्ण लिव यानि कि अर्जी तबकास आपके द्वारा कमाया गया लिव है ना यह लेकिन आपको एडवांस में दे दिया जाता है जो कि आप इसका यूज कर सकते हैं है ना तो आपको एक बार आएगा जनवरी माएगा पंदरा दिन और उसके बाद फर्ष्ट जुलाई को आएगा पंदरा दिन यानि कि ये टोटल जो आपको एक साल में मिलेगा वो 30 डेज आपको मिलेगा EL है ना तो EL आपको कितना मिला तोटल आपको ये 30 दिन मिला EL आपका पंदरा आया जनवरी में पंदरा आया जुलाई में है ना और इसका जो ये कल्कुलेशन जो होता है वो आपका होता है धाई ये पढ़मन्त होता है यानिकि 2.5 आपका पडमंध होता है यह कब होता है लागू तो आपको यह बता रहे हैं कि जैसे कोई रिजाइन करके जा रहा है वो पूरा साल तो जॉब नहीं किया वो मतलब जैसे कि मार्च में वो जॉब जा रहा है तो इस तरह सी कलकुलेशन होता है और यह मांण लीजिए कि आप जैसे कि अभी करियेगा मतलब कहीं पर जाके जॉइन करियेगा अभी यानिकि अगस्त में है ना तो इसका क्या होता है कि आप यदि फर्स्ट अगस्ट को कर लिए जोईन तब तो आपका अगस्ट का भी मिल जाएगा ढाय है ना आप यदि अगस्ट 2, 3, 4, 5 मतलब जैसे कि अगस्ट बीच में करेंगे कभी भी तो फिर आपको अगस्ट महिना का नहीं मिलेगा तो आपके अगस्ट में क्रेडिट कम होगा तो वो जह सेप्टेंबर में होगा यानि कि आपको जो मिलेगा वो सेप्टेंबर अक्टूबर नोमंबर और ये दिसंबर कितना महिना हो गया ये चार महिना हो गया यानि कि धाई इन्टू 4 यहीं कि आपको इस साल जो मिलेगा वो कितना मिलेगा 10 EL आपको यह December तक मिलेगा और फिर एक जनवरी को आपके account में 15 EL क्रेडिट हो जाएगा तो इस तरह से यह चलता है धाय परमंत के हिसाब से और ऐसे generally आपको 15 EL जनवरी में और 15 EL आपके जुलाई में आ जाता ह यहनि कि आपको जो total 30 EL मिलेगा हर साल है तो यह आपका जो सबसे ज़्यादा मिलता है चुट्टी आपका EL ही होता है जो कि आपका यह 30 का 30 मिलता है यहनि कि आप एक साल में 30 दिन का चुट्टी ले सकते हैं आपके पास यदि है तो आपको यह 30 दिन का चुट्टी आप ले स सकते हैं आपके एकाउंट में रहना चाहिए और अब आई यह क्या है और एक चीज़ का यह क्या है बेनिफीट क्या है कि यह आपका क्या रहेगा कंटीनिव रहेगा यापके आपके पास अभी 30 EL है और अगले साल फिर से आएगा 30 यानिकि आपका जनवर योड जुलाइ में आएगा 30 तो आपके पास यह टोटल कितना हो जाएगा अगला साल साथ हो जाएगा आप यदि अगला साल भी नहीं करते हैं यो तो यह मतलब रहेगा लैप्स नहीं करेगा है तो EL का एक यह फाइदा होता है है ना तो आप इसलिए आप जब भी जॉब में आएए तो EL को बचा के रखिए है ना सेव करके रखिए कि आप जैसे कभे भी यह emergency आए कुछ भी आए आपके account में रहेगा EL तो आप एक लंबा छुटी पे रह सकते हैं है ना मतलब जैसे तो फिर आपको यह करना पड़ेगा EOL यह क्या होता है इसमें आपको क्या मिलेगा बेतन नहीं मिलता है आपको इसके लिए जो है payment नहीं मिलेगा आपके account में कोई चुटी नहीं है तो आपको without pay रहना होगा यानि कि आप जितना दिन भी चुटी पे रहेंगे आपको उसके के लिए कोई payment नहीं किया जाएगा है ना तो इसलिए आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा कि आप यदि जॉब में आ रहे हैं तो EL को हमेशा आप सेव करके रखिएगा कि कभी emergency लगे तो आपको continue आप जैसे चुटी पे मतलब यह रह सकते हैं और आपके account में पैस तो एक यह जनकारी थी आपको कैसी लग रही है यदि अच्छा लगा होगा तो वीडियो को जरूर जो लाइक करते रहें और अब आईए अब आपका क्या है अगला यह आपका है casual leave इसको बला जाता है CL और यह क्या होता है यह आपका जैसे की बहुत अच्छा होता है leave लेक से lunch के बाद आए second hub में आप duty करिएगा join तो यह आप half day CL ले सकते हैं लेकिन EL में यह चीज नहीं है आप half नहीं ले सकते हैं तो एक यह इसका क्या रहता है फाइदा कि आप जैसे half day भी ले सकते हैं आपका जैसे half day छुटी है कहीं जाना है तो आप इसको ले सकते हैं अब मत यह चीज नहीं होता है कि आप उसको जो है बीच बीच में ले सकते हैं जैसे आपको समझा दे रहे हैं तो समझ में आ जाएगा तो यह आपको कितना मिलता है परियर CL आठ मिलता है ना अब आपको यह हम बता दे रहे हैं कि मान लिजिए कि यह दो अगस्त है ना तीन अगस् और यह आपका 5 अगस्त को क्या है छुट्टी है यह आपका क्या है छुट्टी है तो आप क्या कर सकते हैं कि एक अगस्त को भी आप ले सकते हैं यह C.L. है ना? उसके बाद क्या है? दो भी छुट्टी है, तीन भी छुट्टी है, आप चाठ अगस्त को भी ले सकते हैं C.L. आप यानि कि दो दिन ले लिए CL आपका 1 अगस्त, 2 अगस्त, 3 अगस्त, 4 अगस्त और 5 अगस्त तक आप जो छुट्टी पे तब रह सकते हैं यानि कि 2 CL लेके आप 3 दिन जैसे बीच में आ गया holiday आ गया गजटेर holiday और 2 आप ले लिए CL यानि कि आप 2 CL लेके 5 दिन आप जो छुट्टी पे रह सकते हैं लेकिन EL को आप इस तरह से बीच में नहीं डाल सकते हैं है ना, हाँ, EL में क्या होता है कि आपका जो है सिर्फ ये prefix और suffix ही होता है count और उसके आलाबा यदि कोई छुट्टी बीच में आ रहा है तो वो आप EL के साथ नहीं ले सकते हैं लेकिन ये CL के साथ एक ये फाइदा है कि आप उसको छुट्टी के बीच-बीच में भी ले सकते हैं आपको छुट्टी के साथ पैदा हो जाएगा लेकिन एक चीज़ इसमें यह है यह आपका केरी फरवार्ड नहीं होता है आप यदि आठ दिन यह यूज नहीं किये साल में तो यह आपका जो लेप्स कर गया है ना तो जनरली यह मतलब आठ काट सब लेहीं लेता है ना तो आपका maternity leave होता है यह only महिला को मिलता है और दो यह surviving children तक यह मिलता है छुट्टी कहने का अर्थ होगा कि दो बच्चे तक मिलेगा यानि की मान लिजे की कि नहीं का दो बच्चा हो गया है ना और एक दूर साल के बाद इसमें से किसी एक का डेथ हो गया है तो अब उसके पास कितना है एक ही है तो एक और जो है next बच्चे के लिए उसको यह live मिलेगा इसलिए आपका जो बोला जाता है कि two surviving child के लिए यह जो है मिलत इसमें नहीं मिलता है तो आपको टी यह नहीं मिलेगा है ना ट्रंस्पोर्टिय लाउंस वह आपको नहीं मिलेगा क्योंकि आप मतलब जैसे आना जाना तो नहीं कीजिएगा न आप जैसे maternity live पे रहिएगा तो आप आईएगा तो नहीं ओफिस इसलिए आपको यह टी यह नहीं मिलता है maternity live मतलब बस इतना ही होता है नुकसान लेकिन आपको और भी जो भी अलॉंस होता है टोटल आपको ब नहीं मिलता है आपको ओनली जो है 15 दिन का मिलता है paternity leave लेकिन अभी कुछ न्यूज यह आ रही थी कि यह आपका paternity leave थोड़ा ज्यादा करने पर विचार किया जा रहा है तो देखते हैं कि आगे यह क्या होता है तो अभी जो आपका यह है रूल कि जैसे यदि कोई पिता ब surviving child तक मिलता है paternity leave आपको दोनों के लिए कितना किता मिलता है 15 15 दिन आपको मिलता है आपके पास यह दो बच्चे है और एक का डेथ हो गया फिर यह अगला बच्चा मतलब होने वाला है तो फिर आपको 15 दिन का मिलेगा यह नहीं कि आपके पास दो surviving child होना चाहिए तो यह है दोस्तों एक तरह से छुट्टी है जो कि आपको Central Government के job में मिलता है और भी छुट्टी है अलग-अलग टाइप का condition के ऊपर होता है तो आपको धीरे-धीरे करके सब कुछ अच्छा से बताएंगे कि कितना दिन में ले सकते हैं इसके प्रिफिक्स क्या होता है कैसे आप ज चैल्ड-केर मिलता है उसका होता है टोटल आपको जो मतलब 730 दिन होता है है ना आपको सब कुछ बताएंगे धीरे-धीरे फिर उसके बाद आपको एक होता है MTP होता है यह जैसे कि अवर्षन होता है उसके लिए भी आपका जो फटी फाइव डेज का लिम मिलता है तो हमेशा धवाकेदार आहीं रहा है तो आप लोग अच्छा से देखते रही है और हेल्फ लेते रही ओके तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा यदि अच्छा लगा होगा जानकारी अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो मिल कर?